हेलो माय डियर फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल online Shikshan पर। मैं हूं आपके साथ अंजलि बालियान, आप सभी का स्वागत करती हूं। तो माय डियर फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ बहुत सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाली हूं आपकी प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर के। बिहार की जो एक लाख से अधिक पदों पर जो वैकेंसी आई है और उनमें से लगभग अस्सी हजार के करीब जो प्राथमिक शिक्षक के पद है फर्स्ट टू फिफ्थ क्लास, उनके लिए आपको कैसे तैयारी करनी है। आप किसी भी स्टेट स्टेट के कैंडिडेट है, आपको मैं कहाँ तक हेल्प करने वाली हूँ, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स में free classes, free PDF notes कैसे मिलेंगे, क्या एग्जाम का आपका पैटर्न रहेगा, कहाँ से आपको पढ़ना है, कितना पढ़ना है, और भी बहुत सारे डाउट आपके मन में होंगे, उन सभी का आपको आंसर मिल जाएगा इस वीडियो के माध्यम से। आपको करना ये है कि लास्ट तक बने रहना है, तो आपके मन में कोई भी डाउट है हर एक का आंसर मैं इस वीडियो में देने वाली हूँ। सबसे पहले एक बार मैं दिखा देती हूँ कि हमारी स्ट्रेटेजी क्या-क्या रहने वाली है, हम इसमें क्या-क्या चीजें कवर करेंगे, ठीक है, इस वीडियो में। सबसे पहली बात तो मैं आपके कुछ डाउट्स जो जनरली है कि बीएड वाले प्राइमरी का आ, डाल सकते हैं कि नहीं फॉर्म, है ना, इससे संबंधित अदर कैंडिडेट के लिए कितनी सीटें हैं बिहार के प्राइमरी शिक्षकों वाले जो कोटा है उसमें, इसके अलावा तैयारी कहाँ से करनी है, ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे, ठीक है। एग्जाम पैटर्न आपका पीआरटी का क्या रहेगा, ठीक है, सिलेबस क्या है, कहाँ से तैयारी करनी है, क्या आपकी स्ट्रेटजी रहने वाली है, इन सब मुद्दों पर हम बात करेंगे। सबसे पहले जो कुछ डाउट्स आपने कमेंट सेक्शन में पूछे थे उनका मैं आपको आंसर कर देती हूँ, जिनमें पहला क्वेश्चन आपका ये था कि क्या बीएड वाले प्राइमरी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो बिल्कुल कर सकते हो जी। ग्रेजुएशन में अगर 50% से कम बीएड वाले जिनके पीजी में 50% से ज़्यादा है लेकिन ग्रेजुएशन में कम है 50% से, तो क्या वे अप्लाई कर पाएंगे? तो बिल्कुल नहीं, ग्रेजुएशन में 50% मिनिमम होना आपका कंपलसरी है, ठीक है जी। आगे बात करते हैं दोस्तों, बीएड बीटीसी जो अपीयरिंग वाले हैं क्या वो भर पाएंगे फॉर्म को? तो हाँ भर सकते हैं, लेकिन उनकी जो एग्जाम है वो 31/8/2023 से पहले पहले हो जाने चाहिए। रिजल्ट की बात इसमें नहीं की गई है कि उससे पहले रिजल्ट आना चाहिए, नहीं, आपका एग्जाम होना चाहिए इससे पहले पहले। अगर आपका एग्जाम हो जाता है तो आप बिल्कुल अप्लाई करिए, ठीक है। इसके अलावा अगर आपसे यहाँ पर आपका डाउट था कि सीटेट पास होना जरूरी है या फिर नहीं, तो प्राइमरी वालों के लिए तो जरूरी है, ठीक है। और अगर अपीयरिंग में है आप, कहने का मतलब ये जुलाई आ, वो सॉरी अगस्त में आने वाला आपका सीटेट एग्जाम है, अगर वो उसमें आप बैठ रहे हैं तो आप सीटेट अपीयरिंग करके उसमें फॉर्म भर पाएंगे, तो यानी आपके लिए ये एक और आ, अच्छा चांस है। आगे बात करते हैं अदर स्टेट वालों के लिए कितने आपके पद है, तो चलिए जान लेते हैं एक बार। अदर स्टेट वालों की बात करें तो मेल जो कैंडिडेट होंगे उनके लिए यहाँ पर लगभग पंद्रह हजार नौ सौ पद जो है ये आएंगे मेल कैंडिडेट के हिस्से में जो अदर स्टेट्स के हैं, ठीक है। फीमेल की बात कर लेते हैं, फीमेल की बात कर लेते हैं तो फीमेल के लगभग सोलह हज़ार जो पद है वो फीमेल पर यहाँ पर बाजी मारने वाली है। इसके अलावा आपको मैंने पहले ही बताया था कि चाहे वो किसी भी स्टेट की महिला हो, उन सब के लिए कोटा है कि 50 परसेंट जो सीट्स है वो महिलाओं के लिए रिजर्व्ड है, उसमें सारी अदर स्टेट्स वाली महिलाएं भी आ जाएगी। चलो ये तो हो गया आपके कुछ कॉमन से डाउट। अब हम आगे बढ़ते हैं और चलते हैं एग्जाम के पैटर्न को समझते हैं, क्या पूछा जाएगा, कितना पूछा जाएगा, कितने मार्क्स का होगा। तो फटाफट से एक बार मोटा मोटा देख लेते हैं, क्योंकि अगर आपको एग्जाम पैटर्न ही नहीं पता होगा तो फिर कोई फायदा नहीं है तैयारी शुरू करने का। यही सबसे प्राइमरी ऑब्जेक्टिव आपका होना चाहिए, सबसे पहले आपको पता हो पूछा क्या जाएगा, ठीक है। तो देखो जी, सबसे पहली बात तो आपके टोटल क्वेश्चन कितने आने वाले हैं, 220 क्वेश्चंस आपके आएंगे। नंबर भी एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा, तो यानी 220 क्वेश्चन 220 नंबर के आपके रहेंगे। इसके अलावा जो आपको टोटल टाइम मिलेगा वो चार घंटे का मिलने वाला है और दो पेपर आपके होंगे एक ही दिन में, ठीक है। पहला पेपर जो होगा, फर्स्ट पेपर होगा आपका लैंग्वेज का। और हाँ, जो लैंग्वेज का पेपर है इसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है, यहाँ पर आपको कोई निगेटिव मार्किंग नहीं मिलेगी। ये सिर्फ एक क्वालिफाइंग नेचर का आपका पेपर होगा जिसमें आपको 100 नंबर में से 30 प्रतिशत मार्क्स लाना अनिवार्य है। उससे कम अगर आते हैं तो फिर पेपर टू में नहीं बैठ पाओगे, ठीक है। तो मिनिमम थर्टी परसेंट, और वो तो ईजिली अगर कोई तुक्के भी मारेगा तो भी तो ईजिली लेकर के आ जाएगा, क्योंकि फर्स्ट पेपर में निगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है, इसमें नहीं है। क्या क्या पूछा जाएगा, तो फर्स्ट पेपर में भी दो पार्ट है। पहला पार्ट है जिसमें इंग्लिश पूछी जाएगी 25 क्वेश्चन 25 नंबर के, जो कि कंपलसरी है, उसको आपको करना ही है, ठीक है। इसके अलावा पार्ट टू में आपका जो लैंग्वेज होगी वो ऑप्शनल होगी, उसमें आप हिंदी ले सकते हैं, उसमें आप उर्दू ले सकते हैं, उसमें बंगाली ले सकते हैं, ठीक है, बांग्ला ले सकते हैं। तो ये तीन चार ऑप्शंस है आपके पास, इनमें से इस पर आपकी पकड़ अच्छी हो उसको आप चूज करेंगे, ठीक है। और इसका आपका बहुत अच्छा वेटेज रहने वाला है, पिछहत्तर क्वेश्चन उसी लैंग्वेज से आएंगे जो आप इसमें चूज करने वाले हैं, और 25 इंग्लिश के और 75 उस लैंग्वेज के। तो यही मैं आपको क्लियर कर दूं कि यहाँ पर आपको जो पार्ट टू है लैंग्वेज का, यानी हिंदी, जो कि पिछहत्तर नंबर की आने वाली है, एक तो ये मैं आपको तैयारी करवाऊंगी बहुत अच्छे से। जैसे कि वर्णमाला होगी, वर्णमाला में जो उच्चारण स्थान है बच्चों को याद नहीं होते, लेकिन वो चीज़ें ट्रिक से मैं आपको याद कराऊंगी। ऐसे ही बहुत सारी ट्रिक्स इस्तेमाल करेंगे ताकि कम समय में और लंबे समय तक आपको याद रहे, कम टाइम में याद करके, ठीक है। तो एक तो मैं आपको हिंदी कराने वाली हूँ। आगे बढ़ते हैं, पेपर टू की बात करते हैं।
पेपर टू में आपकी निगेटिव मार्किंग होगी और निगेटिव मार्किंग रहने वाली है वन थर्ड की, ठीक है। इसके अलावा पेपर टू किसका है, तो जनरल साइंस का है या जनरल स्टडीज का। इसमें काफी सारे आपके सब्जेक्ट्स आ जाते हैं, कौन कौन से, जैसे कि एलिमेंट्री मैथमेटिक्स, ठीक है, इसमें प्राइमरी लेवल का मैथ्स ही पूछा जाएगा, जैसे सीटेट यूपीटेट प्राइमरी लेवल में पूछा जाता है ना, वही वाला। दूसरा रीजनिंग आएगी आपकी इसमें, साइंस आने वाला है और सोशल साइंस, ठीक है। इसमें एक छोटा सा टॉपिक है और जो कि बहुत बढ़िया आपको नंबर लाने में हेल्प करेगा, वो नेक्स्ट है इंडियन नेशनल मूवमेंट। और ये वाला टॉपिक भी मैं आपको, या ये वाला सब्जेक्ट कह लो, ये भी मैं आपको कराने वाली हूँ। दो मैराथन में पूरा सब्जेक्ट आपको कवर करा दूंगी और वहां से बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा, ठीक है। एक ये मैं आपको कराने वाली हूँ। आगे बात कर लेते हैं, नेक्स्ट है जियोग्राफी, ठीक है। तो ये जियोग्राफी वाला पोर्शन भी मैं आपको कराऊंगी बहुत सारी ट्रिक्स की हेल्प से, जिस जैसे कि मैं खुद तैयारी करती हूँ, ठीक है। कभी मैंने खुद से वो ट्रिक बनाई हुई है और वो बहुत हेल्पफुल होती है एग्जाम में, तो आपको भी वो हेल्प करेगी। मैं आपके लिए यहाँ वो पिटारा खोलने वाली हूँ। आगे बात कर लेते हैं, नेक्स्ट सब्जेक्ट आपका यहाँ पर इसकी के अंदर आ जाएगा ईवीएस, ठीक है। तो चलो एक बार मैं आपको समराइज करके बता दूं कि आपको मैं क्या क्या कराने वाली हूँ यहाँ पर इस चैनल पर। तो पहला तो आपका हिंदी का जो पिछहत्तर नंबर वाला पोर्शन है ये कराऊंगी। इसके अलावा इंडियन नेशनल मूवमेंट मैंने आपको बताया, ठीक है, और जियोग्राफी वाला पोर्शन मैं आपको कराने वाली हूँ, और करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स भी हम ट्रिक्स की हेल्प से करेंगे ताकि आपको सारी चीज़ें इजीली याद हो जाए। स्पीडी को लेकर के चलेंगे, उसको ख़त्म करेंगे बहुत अच्छे से, सारी चीज़ें बहुत आराम से आपको तसल्ली में याद होगी, ठीक है। तो ये सारे चारों सब्जेक्ट मैं आपको कराऊंगी। इससे अलग जो आपके सब्जेक्ट है वो आप कहीं से भी तैयार कर सकते हैं, जहां भी आप देख रहे हैं, ठीक है। ये तीन मैं आपको कराने वाली हूँ और इसकी क्लास आपकी कल से शुरू होगी, सुबह नौ बजे आपका क्लास का टाइमिंग रहने वाला है, ओके। अगर इसके अलावा भी आपका कोई और डाउट बचता है तो आप कमेंट सेक्शन में बिल्कुल लिख भेजिएगा। अगर आपका कोई सजेशन है तो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और हाँ, ये जो क्लासेस मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगी चारों की चारों, इनको हम एग्जाम से पहले ख़त्म कर लेंगे। जो सब्जेक्ट कम है यानी जिसका सिलेबस कम होगा उसको हम फटाफट दो से चार क्लास में ख़त्म कर देंगे। जैसे हिंदी है पिछहत्तर नंबर का तो उसमें ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, उसको हम लंबा लेके चलेंगे, ठीक है, अच्छे से कवर करेंगे तसल्ली के साथ। तो यहीं तक हम इसको रखेंगे। और हाँ, ये सारी चीज़ें आपकी अगर आप कोई और एग्ज़ाम देंगे देंगे उसमें भी काम आएगी, ठीक है। जैसे जियोग्राफी हो गया, हिंदी हो गया, अगर इसके अलावा भी आप किसी स्टेट टीचर एग्जाम का फॉर्म डालोगे वहाँ भी आपका बिल्कुल काम आएगी, ठीक है। तो उसी अकॉर्डिंग हम तैयारी करेंगे। चलिए ठीक है, मिलते हैं आपसे कल क्लास के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।